लास्ट टाइम हम बात कर रहे थे Product ऑफ टू vectors, यानी दो वेक्टर क्वांटिटीज़ को मल्टीप्लाई करना, और उसमें हम बात कर रहे थे कि इसकी दो मुमकिन सूरतें हैं। एक था जिसको हमने स्केलर Product या डॉट Product कहा, आज उसका दूसरा हिस्सा है जिसको हम कहेंगे Vector Product या क्रॉस Product. अगर हम इसको डिफ़ाइन करना चाहें तो इसकी डेफिनेशन ये होगी कि अगर हमारे पास दो वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं, फ़र्ज़ करें ए और बी, और उन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद उनका जो आंसर है वो भी एक वेक्टर ही आए, तो इस तरह के Product को हम कह देंगे Vector Product या हम उसको क्रॉस Product भी कह देते हैं। और क्रॉस Product कहने की वजह क्या है, इसको हम ज़ाहिर करने के लिए, Vector Product को ज़ाहिर करने के लिए ए और बी के दरमियान हम क्रॉस का निशान इस्तेमाल करते हैं, इसलिए हम इसको क्रॉस Product भी कह देते हैं। तो अगर हम इसको <clears throat> define करें Vector Product, तो when the product of two vector quantities is also a vector quantity, such a product is called vector product और क्रॉस Product. तो हम एज्यूम करते हैं कि हमारे पास दो vectors हैं, जैसे कि हमने वहाँ पर डायग्राम में शो किया है, एक ब्लैक कलर से वेक्टर ए है, फिर ब्लू कलर से दूसरा वेक्टर बी है, और उनके दरमियान एंगल थीटा दिया गया है। तो इन दो vectors का क्रॉस Product अगर हम लेना चाहें तो for the two vectors A and B making angle theta with each other, तो जो क्रॉस Product होगा हम उसका नाम वेक्टर सी कह लेते हैं। क्योंकि ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो हमने ए क्रॉस बी इन दोनों के क्रॉस Product को वेक्टर सी से ज़ाहिर किया। अब ये चूंकि वेक्टर क्वांटिटी है सी, इसकी मैग्नीट्यूड भी होगी और इसकी डायरेक्शन भी होगी। इसकी मैग्नीट्यूड क्या होगी, ए बी साइन थीटा। ये इतना हिस्सा इसके मैग्नीट्यूड को ज़ाहिर कर रहा है। यहाँ पर ए है पहला वेक्टर ए, इसके मैग्नीट्यूड, बी है सेकंड वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड, और थीटा है इन दोनों vectors के दरमियान एंगल। ये इतना हिस्सा इसकी मैग्नीट्यूड को ज़ाहिर कर रहे हैं वेक्टर सी की, यानी हम इसको बाज़ दफ़ा ए क्रॉस बी और इसका मॉडुलस भी कह देते हैं। तो इसका मॉडुलस या इसके मैग्नीट्यूड क्या है, A B sine of theta. Vector A की मैग्नीट्यूड ज़रा वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड और दोनों वेक्टर के दरमियान एंगल थीटा उसका साइन। अब चूंकि ये सी वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी डायरेक्शन भी होगी। इसकी डायरेक्शन को ज़ाहिर करने के लिए हम एक यूनिट वेक्टर इस्तेमाल करते हैं जिसको हम एन कैप कहेंगे। अब ये एन कैप क्या होगा, ये यूनिट वेक्टर है और जैसे कि यूनिट वेक्टर की मैग्नीट्यूड वन होती है, इसकी डायरेक्शन है perpendicular to both the vectors A and B और perpendicular to the plane containing A and B. मतलब ये कि ए क्रॉस बी जो वेक्टर है जिसको हमने सी से ज़ाहिर कर दिया, इसकी मैग्नीट्यूड है A B sine theta, direction n cap, unit vector जो कि नॉर्मल है, नॉर्मल मीन परपेंडिकुलर, किसके परपेंडिकुलर है? वेक्टर ए और वेक्टर बी दोनों के परपेंडिकुलर होगा। या हम कह सकते हैं कि जिस प्लेन में ये दोनों वेक्टर लाई करते हैं उस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा। अब इसकी डायरेक्शन मालूम करने के लिए, एन कैप की डायरेक्शन मालूम करने के लिए हम एक रूल इस्तेमाल करते हैं जिसको हम कहते हैं Right Hand Rule. तो एक तो इसकी डायरेक्शन हम एन कैप की या सी वेक्टर की डायरेक्शन मालूम कर सकते हैं by using right hand rule, या एक और रूल भी जिसको हम स्क्रू रूल कहते हैं वो भी हम इस्तेमाल करते हैं। तो अगर हम इसकी कोई एग्जांपल लेना चाहें Vector Product की, तो हमारे पास यहाँ पर दो एग्जांपल हमने लिखी हुई हैं। हमारे पास फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है और आर यानी पोजीशन वेक्टर भी वेक्टर क्वांटिटी है। जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो इनका जवाब टॉर्क आ जाता है, जो कि बजाते खुद भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो हम कहेंगे torque tau is equal to R cross F, यानी पोजीशन वेक्टर और फोर्स इन दोनों का Vector Product होगा वो टॉर्क होगा। सिमिलरली पोजीशन वेक्टर और लीनियर मोमेंटम पी, इन दोनों का क्रॉस Product लें तो ये हमारे पास एंगुलर मोमेंटम होगा जिसको हम एल से ज़ाहिर करेंगे, तो L is equal to R cross B. इस तरह और भी बहुत सारी हम इसकी एग्जांपल ले सकते हैं Vector Product की। तो अब हम इसको एक्सप्लेन करते हैं जो Right Hand Rule की हमने बात की, यानी एन कैप की डायरेक्शन मालूम करने के लिए। अब इसके यहाँ पर डिफरेंट Steps हैं। तो हम देख रहे थे कि हमारे पास ये दो वेक्टर्स हैं, एक जो ब्लैक कलर से वेक्टर है और ब्लू कलर से वेक्टर बी है, इनके दरमियान एंगल थीटा है। हम ए क्रॉस बी लेना चाहते हैं, वेक्टर ए को बी के साथ इसका क्रॉस Product लेना चाहते हैं और इसका हमने वेक्टर सी का नाम दिया। अब हम Right Hand Rule यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं एन कैप की डायरेक्शन लेने के लिए या सी वेक्टर की डायरेक्शन मालूम करने के लिए। तो उसके लिए हमारे डिफरेंट Steps हैं। सबसे पहला स्टेप क्या है? Join the tails of the two vectors A and B to define the plane of vector A and B. यानी सबसे पहले उन दो वेक्टर्स को आपने उनकी टेल को ज्वाइन करना है जिनको आपने मल्टीप्लाई करना है, ताकि हम एक प्लेन डिटरमिन कर सकें जिसमें ये दोनों वेक्टर लाई करते हैं। यहाँ पर तो ये दोनों वेक्टर की टेल पहले मिली हुई है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि दोनों की टेल्स मिली हुई नहीं है। जैसा अब ये कह लीजिए कि ये हमारे पास एक वेक्टर ए है और फ़र्ज़ कर लें ये वेक्टर हमारे पास बी है। अब यहाँ पर हमने ए क्रॉस बी लेना है और उस ए क्रॉस बी की डायरेक्शन कैलकुलेट करनी है, उसके लिए Right Hand Rule अप्लाई करना है। तो हम दोनों वेक्टर के टेल्स को मिलाएंगे, मतलब ये कि या तो ये वाला वेक्टर हम यहाँ पर शिफ्ट कर लें या ये वाला वेक्टर यहाँ पर शिफ्ट कर लें। चलें ये वाला वेक्टर हम यहाँ पर शिफ्ट कर लेते हैं, ये इसके बिल्कुल पैरेलल हमने वेक्टर लिया, इसकी मैग्नीट्यूड इसके बराबर रखें तो ये वेक्टर भी यहाँ पर आ गया, ये वाला वेक्टर ये वाला और ये वाला दोनों बराबर इक्वल वेक्टर है। तो यहाँ पर ये दोनों वेक्टर और बी की टेल मिल गई और ये इनके दरमियान एंगल है थीटा। तो हमने एक प्लेन डिटरमिन कर लिया जिसमें ये दोनों वेक्टर लाई करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप ये है कि दो वेक्टर जिनको मल्टीप्लाई करना है उनकी टेल्स को हमने जोड़ना है और वो एक प्लेन बन जाएगा जिसमें ये दोनों वेक्टर लाई करते हैं। अब इस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा, ये वाला जो प्लेन है इसके परपेंडिकुलर होगा ए क्रॉस बी। अब सेकंड स्टेप क्या है, rotate the first vector A toward the second vector B through the smaller of two possible angles theta, और ये angle theta greater than zero degree and less than 180 degree. ये एक बहुत अहम चीज़ है, इसको ज़रा गौर से आप आ, समझ लीजिए। जो वेक्टर पहले आ रहा है यहाँ पर ए क्रॉस बी, हमने वेक्टर ए को बी की तरफ रोटेट करना है और ए को बी की तरफ रोटेट करने के लिए दो पॉसिबल एंगल्स होंगे। एक एंगल होगा जो 180 डिग्री से लेस होगा, दूसरा एंगल होगा जो 180 डिग्री से ज़्यादा होगा। तो हमने जो स्मॉलर एंगल है यानी जो 180 से लेस है उसके थ्रू हमने इसको रोटेट करवाना है। चलिए यहाँ पर मैं ज़रा कोशिश करता हूँ। ये हमारे पास ब्लू कलर वाला वेक्टर बी हो गया, ये ब्लैक कलर वाला वेक्टर ए हो गया। अब ए को हमने बी की तरफ घुमाना है, यानी जो ब्लैक मार्कर है इसको बी की तरफ घुमाना है। अब घुमाने का एक तरीका तो ये होगा, हम इसको इस तरह से घुमा लें, इस तरह से, ये वाली जो डायरेक्शन है घुमाने की। दूसरा क्या है कि हम इसी वेक्टर ए को, ये जो ब्लैक कलर से है, हम इस तरह उल्टा घुमा लें ऐसे, तो दूसरा हम ये इसको इस तरह भी घुमा सकते हैं। चलें फर्क करें, ये वाला एंगल है घुमाने का थीटा वन और ये वाला जो एंगल है इसको हमने थीटा टू कह दिया। अब ऑब्वियसली ये वाला जो एंगल है, हम ए से बी की तरफ जमा जाते हैं, ये वाला जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन है, ये एंगल थीटा जो है थीटा वन जीरो से ग्रेटर है, वन एटी से लेस है। अगर हम इस तरह से घुमाते हैं ये वाला एंगल, ये वन एटी से ज़्यादा हो गया, क्योंकि यहाँ तक ये वाला एंगल घुमाने का वन एटी हो गया, उससे ये वाला फालतू हो गया। तो हमने इसको थोड़ा स्मॉलर एंगल घुमाना है ये वाला। चलिए हम इसको ख़त्म कर देते हैं। तो हमने पहले वेक्टर को दूसरे की तरफ घुमाना है और घुमाने के लिए जो एंगल होगा वो स्मॉलर एंगल जो कि ज़ीरो डिग्री से ज़्यादा है, लेस देन वन एटी। तीसरा step, curl the fingers of right hand in the direction of rotation of the vector keeping the thumb erect. मतलब यह कि जिस तरह से आपने वेक्टर को घुमाया है, ये दाएं हाथ की उंगलियों को आपने उसी तरह घुमाना है।
और ये घुमाना है जिस तरह से आपने वेक्टर को घुमाया, दाएं की उंगलियों को कर्ल करें और जो अंगूठा है इसको इरेक्ट हालत में रखना है। यहाँ पर हम देखते हैं कि हमने वेक्टर ए को बी की तरफ घुमाया था इस तरह से, तो ए को बी की तरफ घुमाने के लिए ये हमने उंगलियां ए से बी की तरफ ऐसे घुमा दी इस तरह से, और ये जो अंगूठा होगा ये इरेक्ट हालत में होगा और परपेंडिकुलर होगा इस प्लेन के। ये जो अंगूठा इरेक्ट हालत में ये इस वेक्टर सी की सिमत को जाहिर करेगा। तो यहाँ पर आप ये समझ लीजिए कि अगर इन दोनों का हम क्रॉस Product लेते हैं ए और बी का, तो ये वाला जो अंगूठे की ये डायरेक्शन होगी और ये वाली जो डायरेक्शन है इस वेक्टर ए की भी परपेंडिकुलर है, बी के भी परपेंडिकुलर है, या जिस प्लेन में ये लाई करते हैं उसकी भी परपेंडिकुलर। अब ये जो डायरेक्शन है इसको हम कहेंगे आउट ऑफ द प्लेन, यानी इस प्लेन के परपेंडिकुलर तो है ये जो प्लेन है, लेकिन ये बाहर की सिमत में इस तरह से। अब ये जो डायरेक्शन है इसको हम जाहिर करें बोर्ड पर तो जाहिर नहीं किया जा सकता, इसलिए हमने ये जो रेड कलर है ये बता दिया है, ये डायरेक्शन को जाहिर कर। अब ये डायरेक्शन जो एक्चुअल ये नहीं है, एक्चुअल डायरेक्शन इसकी ये है, लेकिन बोर्ड पर जाहिर करने के लिए ये हो गया। तो अब डायरेक्शन क्या होगी, the erect thumb of the right hand give the direction of vector N और सी। मतलब ये कि जो हमने <clears throat> अंगूठा था इरेक्ट हालत में ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर, वो इस नॉर्मल यूनिट वेक्टर की डायरेक्शन को ज़ाहिर करता है, या ए क्रॉस बी जिसको हमने सी से ज़ाहिर किया उसकी डायरेक्शन को ज़ाहिर करता है। तो यहाँ पर हम इस डायग्राम में देखते हैं कि अगर हम ए क्रॉस बी लें तो Right Hand Rule के मुताबिक it is directed outward normal to the plane, यानी ये वाला जो प्लेन है इस प्लेन के परपेंडिकुलर है और ये प्लेन के परपेंडिकुलर की ये डायरेक्शन है जिसको हम कहेंगे आउटवर्ड ड्रॉन नॉर्मल, ये बाहर की सिमत में। अब हम <clears throat> देखते हैं कि ये अगर इसको डायरेक्शन इसकी रिवर्स कर दें, यानी वेक्टर ए क्रॉस बी की बजाय अगर हम बी क्रॉस ए लेना चाहें तो अब क्या होगा। चलिए इस वेक्टर का नाम हम कह लेते हैं वेक्टर डी। तो ये वाला वेक्टर डी है जो कि बी क्रॉस ए है। अब इसकी मैग्नीट्यूड क्या होगी, अगर हम मैग्नीट्यूड की बात करें तो वेक्टर बी की मैग्नीट्यूड, ए की मैग्नीट्यूड और साइन ऑफ एंगल थीटा, अब इसकी डायरेक्शन के लिए एन कैप। तो ये वेक्टर डी हो गया जो कि बी क्रॉस ए के बराबर है। और जाहिर है इसकी ये वाली जो मैग्नीट्यूड की बात करें वो तो ये ए बी साइन थीटा के बराबर ही है। अब असल में मसला ये है कि हमने ये जो एन कैप यूनिट वेक्टर है इसकी डायरेक्शन मालूम करनी है <clears throat> और इसके लिए भी हमने Right Hand Rule ही इस्तेमाल करना है। यही सारे स्टेप दोबारा करें। अब हम क्या करेंगे, जो पहला वेक्टर है बी, इसको रोटेट करवाएंगे वेक्टर ए की तरफ थ्रू स्मॉलर एंगल। तो यहाँ पर ये ब्लू कलर से वेक्टर बी है और ये वेक्टर ए है। अब हमने इस ब्लू कलर से वाला जो वेक्टर है इसको रोटेट करवाना है और इसको रोटेट करवाने के लिए एक तो ये पॉसिबल ये डायरेक्शन है ये वाली, इस तरह से घुमा सकते हैं।
इस तरह से। दूसरा इसको घुमाने के लिए ये वाला एंगल भी हो सकता है। चलिए इसको हम इस तरह ज़ाहिर कर लेते हैं, ये वाला जो घुमाने का एंगल है। अब ऑब्वियसली ये वाला जो एंगल है ये थीटा ये है which is greater than zero degree and less than 180 degree, और ये अगर इस तरह से हम घुमाएंगे तो ये एंगल 180 से ज़्यादा होगा, तो हमने इस तरह से घुमाना है। ये वाला जो एंगल है it should be greater than zero and less than 180। और फिर हम यहाँ पर Right Hand Rule के मुताबिक जो दाएं हाथ की उंगलियां हैं उसको हम घुमाएं इस डायरेक्शन ऑफ रोटेशन की सिमत में। अब दाएं हाथ की उंगलियों को हम ऐसे तो नहीं घुमा सकते, हम घुमाने के लिए क्या करेंगे, बी से ए की तरफ ऐसे घुमा देंगे, तो ये हमारी उंगलियां कर्ल कर रही हैं बी से ए की सिमत में, और जो अंगूठा इरेक्ट हालत में, अब इसकी ये डायरेक्शन है। चलो मैं इसको अगर इस तरह ज़ाहिर कर लूँ, अब इसकी ये डायरेक्शन है टुवर्ड द बोर्ड है, तो ये बी के भी परपेंडिकुलर और ए के भी परपेंडिकुलर, ये इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, लेकिन इसकी direction out of the board नहीं है, बल्कि इसकी डायरेक्शन इनटू द बोर्ड होगी। तो अगर हम इस वेक्टर को डी से ज़ाहिर करें जो कि बी क्रॉस ए है, तो इसकी मैग्नीट्यूड देखिए वही आएगी ए बी साइन थीटा, और यही मैग्नीट्यूड थी वेक्टर सी की और डी दोनों की magnitude A B sine theta. लेकिन डायरेक्शन की बात करें तो यहाँ पर डायरेक्शन है आउट ऑफ द प्लेन और यहाँ पर है इनटू द प्लेन. तो ये दोनों वेक्टर जो ऐसे हैं जिनकी मैग्नीट्यूड बराबर है और डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट है। और ये हमने इस चैप्टर के बहुत शुरू में पढ़ा था कि दो ऐसे वेक्टर जिनके मैग्नीट्यूड बराबर हो, डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट हो, उनको हम कह देते हैं नेगेटिव वेक्टर। तो ये जो वेक्टर सी है और वेक्टर डी है ये एक दूसरे का नेगेटिव हो गए, एक दूसरे के बराबर नहीं है बल्कि एक दूसरे का नेगेटिव है। तो वेक्टर सी किसके बराबर था, ए क्रॉस बी, और साथ ही नेगेटिव आ गया, और डी किसके बराबर है, बी क्रॉस ए। तो यहां से हम ये नतीजा अखज़ करेंगे कि वेक्टर ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए, ये हो गया ए क्रॉस बी और ये हो गया बी क्रॉस ए, ये दोनों इक्वल नहीं है, बराबर नहीं है, बल्कि एक दूसरे का नेगेटिव है। अगर तो ये दोनों ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए बराबर होते तो हम कहते हैं कि जो ऑर्डर ऑफ मल्टीप्लिकेशन है वो इमैटीरियल है, उसकी कोई <clears throat> ख़ास अहमियत नहीं है, तो हम कहते हैं Vector Product कम्यूटेटिव है। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए डायरेक्शन के लिहाज से एक दूसरे के अपोजिट हैं, लिहाजा ये दोनों इक्वल नहीं है। A cross B is not equal to B cross A. और इस प्रॉपर्टी को फिर हम क्या कह देंगे, vector product is non commutative. तो यहाँ पर जो वेक्टर्स की मल्टीप्लिकेशन है, जब हम Vector Product लेंगे तो इसमें हमने वेक्टर की तरतीब का ध्यान रखना है कि क्या हमने ए क्रॉस बी लेना है या बी क्रॉस ए लेना है। दोनों एक दूसरे का नेगेटिव हो जाएंगे, इनकी डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट हो जाएगी। फिर जब हमने डॉट Product की बात की थी उसमें ए डॉट बी या बी डॉट ए दोनों बराबर रहते हैं, उसमें कोई फ़र्क नहीं होता। यहाँ पर वेक्टर का Product लेते वक्त हमें उसकी डायरेक्शन का आ, उसका जो ऑर्डर ऑफ मल्टीप्लिकेशन है उसका ध्यान रखना होगा, क्योंकि उसकी डायरेक्शन रिवर्स हो जाएगी अगर हम ऑर्डर ऑफ मल्टीप्लिकेशन रिवर्स कर देते हैं। अच्छा जी, आज हम अभी डिस्कस करेंगे characteristics of vector product, cross product या Vector Product की characteristics क्या हैं। इसमें सबसे बड़ी जो अहम characteristics वो ये है कि दो वेक्टर अगर हमारे पास हैं ए और बी, हम इनको यहाँ पर इस तरह लिखेंगे, इनका क्रॉस Product लें ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए, इनका क्रॉस Product आपस में बराबर नहीं है, बल्कि A cross B is equal to minus B cross A. अगर ये दोनों बराबर होते, ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए बराबर होते इस तरह से, तो फिर हम कहते हैं ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है, ये कम्यूट करते हैं Product. अब चूंकि बराबर नहीं है, एक नेगेटिव है एक दूसरे का, लिहाजा कम्यूटेटिव नहीं है, तो हम कहेंगे vector product is non commutative. मतलब ये कि इसमें vectors को मल्टीप्लाई करते वक्त वेक्टर की तरतीब की एक अहमियत होगी, हम ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए को दोनों को बराबर नहीं ले सकते, ये नॉन कम्यूटेटिव होगी प्रॉपर्टी। दूसरी इसकी characteristics ये है कि vector product of two perpendicular vectors has maximum magnitude. मतलब ये कि जब दो वेक्टर परपेंडिकुलर होंगे तो उनका जो क्रॉस Product आएगा उसकी मैग्नीट्यूड मैक्सिमम होगी। मैक्सिमम क्यों होगी? जब दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं उनके दरमियान एंगल 90 डिग्री का है और ए क्रॉस बी हो जाएगा फार्मूले के मुताबिक A B sine theta n cap, तो ये हमारा साइन 91 हो गया, तो ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड बी की मैग्नीट्यूड साइन 91 हो गया, तो अब ये वाली जो मैग्नीट्यूड है ये वाली ये मैक्सिमम होगी, दोनों की मैग्नीट्यूड की मल्टीप्लिकेशन होगी। साथ एन कैप है जो नॉर्मल यूनिट वेक्टर है ए क्रॉस बी की डायरेक्शन को ज़ाहिर करने के लिए, और वो ज़ाहिर है Right Hand Rule के मुताबिक लेंगे। तो अगर दो वेक्टर एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर हैं उनका क्रॉस Product की मैग्नीट्यूड मैक्सिमम होगी। और अगर हमारे पास यूनिट वेक्टर हैं, तीनों एक्सिस की डायरेक्शन के लिए आई जे के तीन यूनिट वेक्टर हम लेते हैं, इनका हम क्रॉस Product लें तो आई क्रॉस जे ये के के बराबर होगा, जे क्रॉस के आई के बराबर होगा और के क्रॉस आई जे के बराबर होगा। और अगर आप ये तरतीब उल्ट कर दें, जैसे कि भी हमने यहाँ पर कहा ए क्रॉस बी ये माइनस बी क्रॉस ए के बराबर है, तो अगर हम ये तरतीब उल्ट कर दें आई क्रॉस जे की बजाय जे क्रॉस आई कर दें तो ये माइनस के हो जाएगा। सिमिलरली जे क्रॉस के आई है तो इसकी उल्टा कर देंगे तरतीब तो के क्रॉस जे माइनस आई हो जाएगा, और के क्रॉस आई जे के बराबर है तो इसका हम तरतीब उल्टा करने से आई क्रॉस के ये माइनस जे के बराबर हो जाएगा। अब ये जो चीज़ है सारी इसको याद कैसे रखना है, यानी कहाँ पर वो नेगेटिव आना है कहाँ पर पॉजिटिव आना है, इस मकसद के लिए हम यहाँ पर आते हैं। ये आई जे के तीन यूनिट वेक्टर हैं, ये हमने दो दफ़ा लिख लिए आई जे के आई जे के एक तरतीब से।
तो हम यहाँ पर अगर आई क्रॉस जे लें तो आई क्रॉस जे के के बराबर होगा। अगर हम इस तरफ से पढ़ना शुरू करें तो आई क्रॉस जे के के बराबर। सिमिलरली अगर ये जे क्रॉस के है तो J cross K is equal to I cap. इस तरह से अगर के क्रॉस आई लेंगे तो ये जे के बराबर होगा। तो अगर हम एक तरतीब से जाएं लेफ्ट हैंड साइड से तो I cross J is equal to K, J cross K is equal to I, K cross I is equal to J cap. और अगर आप ये तरतीब अब उल्टा कर दें इस तरह से राइट हैंड साइड से अब जाएं तो अब ये इस तरह से पढ़ेंगे हम इसको, अब साथ नेगेटिव लगाएंगे, यहाँ पर नेगेटिव लगाएंगे। अब हम इसको जे क्रॉस के नहीं, हम बल्कि इसको K cross J, K cross J minus I, इस तरह J cross I minus K, I cross K minus J. तो इसको याद रखने का एक छोटा सा एक तरीका आप कह लीजिए। अब हम देखते हैं कि अगर दो वेक्टर पैरेलल होंगे, मीन्स कि उनके दरमियान एंगल जीरो होगा, या एंटी पैरेलल होंगे उनके दरमियान एंगल 180 होगा, तो उनका जो क्रॉस Product होगा वो नल वेक्टर होगा। और उसकी वजह देखिए, the cross product of two parallel vectors is a null vector, क्योंकि अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं सेम डायरेक्शन में है तो उनके दरमियान एंगल थीटा जीरो होगा और A cross B is equal to A B sine of theta, यहाँ पर क्या जीरो डिग्री एन कैप और साइन जीरो जीरो होता है, तो ये नल वेक्टर हो गया। सिमिलरली अगर एंटी पैरेलल vectors हैं तो उनके दरमियान एंगल 180 होगा और A cross B A B sine of 180 N cap और 180 का साइन भी चूंकि जीरो है, तो अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं या एंटी पैरेलल हैं तो उनका क्रॉस Product क्या होगा, नल वेक्टर होगा। उसके बाद हम देखते हैं कि अगर एक वेक्टर का अपने साथ ही आपने Product लेना है, ए का ए के साथ या बी क्रॉस बी या C cross C, self product लेना है तो ये नल वेक्टर होगा। ये भी ए क्रॉस ए, क्योंकि दोनों की मैग्नीट्यूड सेम है, दोनों की डायरेक्शन सेम है, दोनों बराबर हैं वेक्टर, तो इनके दरमियान एंगल जीरो हो गया। तो ए क्रॉस ए पहले के मैग्नीट्यूड, दूसरे वेक्टर के मैग्नीट्यूड और साइन ऑफ जीरो डिग्री और साथ एन कैप डायरेक्शन के लिए, तो जाहिर है ये साइन जीरो जीरो है तो ये नल वेक्टर हो गया। और अगर हम यूनिट वेक्टर की बात करें, जो तीन यूनिट वेक्टर हैं आई जे के, तो आई क्रॉस आई ये भी जीरो होगा, जे क्रॉस जे भी जीरो होगा और के क्रॉस के भी जीरो होगा। ये एक ये वाली चीज़ें जो Product है यूनिट वेक्टर के लिए, ये बड़ी अहम चीज़ है जो याद रखने के लिए। अब एक छोटा सा सवाल इम्तिहान में शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर, एमसीक्यूज के तौर पर आ सकता है। हमारे पास ये जो Product है ए क्रॉस बी और ये माइनस बी क्रॉस ए, इन दोनों के दरमियान एंगल थीटा कितना होगा, ये सवाल इम्तिहान में आ सकता है। तो सवाल ए क्रॉस बी और माइनस बी क्रॉस ए, इनके दरमियान एंगल क्या होगा, जीरो डिग्री, क्योंकि ये दोनों बराबर हैं, ए क्रॉस बी और माइनस बी क्रॉस ए दोनों इक्वल हैं। इक्वल उस वक्त होंगे जब उनके दरमियान उनकी मैग्नीट्यूड सेम होगी, डायरेक्शन भी सेम होगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझने वाली कि ए क्रॉस बी और माइनस बी क्रॉस ए के दरमियान एंगल जीरो।
अगर आप ये लें ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए, इनके दरमियान एंगल कितना होगा, तो इनके दरमियान एंगल क्या होगा 180, क्योंकि ये एक दूसरे का नेगेटिव है। तो ये वाला वेक्टर और ये वाला वेक्टर, इनके दरमियान एंगल क्या है 180, ये वाला वेक्टर और ये वाला सारा, इनके दरमियान एंगल क्या है 0। अच्छा जी, अब हम देखते हैं एक और इसकी Characteristics कि अगर हमें दो वेक्टर दिए गए हैं रेक्टेंगुलर कंपोनेंट की सूरत में, ये वाला जो फार्मूला है A cross B is equal to A B sine theta n cap, हम उस वक्त इस्तेमाल करेंगे जब दोनों वेक्टर ए और बी की मैग्नीट्यूड दी गई है और उनके दरमियान एंगल थीटा भी दिया गया है, उस वक्त हम ये वाला फार्मूला इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर हमें दो वेक्टर दिए गए हैं रेक्टेंगुलर कंपोनेंट की सूरत में, जैसे वेक्टर ए है, इसको हम लिखें रेक्टेंगुलर कंपोनेंट की सूरत में A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. Similarly vector B को हम जाहिर करेंगे B X I plus B Y J plus B Z K. अब हमने इनका क्रॉस Product लेना है ए क्रॉस बी। अब यहां पर formula A B sine theta नहीं होगा, बल्कि इसके लिए ये पहले वेक्टर ए हमने लिखा ये वाला सारा, उसके बाद वेक्टर बी लिखा ये वाला, और फिर इनका Product हमने लिया। जब Product लेंगे और ये वाली जो सारी हमने डिस्कशन है जिसमें यूनिट वेक्टर को मल्टीप्लाई किया है, ये वाला और ये वाला, इन सबको इस्तेमाल करते हुए जो जवाब आएगा वो ये होगा I cap into A Y B Z minus A Z B Y plus J cap A Z B X minus A X B Z plus K cap A X B Y minus A Y B X. तो ए क्रॉस बी का ये रिजल्ट आएगा जब हमें ये दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट की सूरत में वेक्टर दिए गए हैं। और हम अगर एक डिटर्मिनेंट की सूरत में इनको लिखें और वो डिटर्मिनेंट खोलें तो उसका जवाब भी यही आएगा। तो सपोज हमारे पास वही दो वेक्टर हैं ए और बी, हमने ए क्रॉस बी लेना है, तो डिटर्मिनेंट में हम आई जे के लिखेंगे, जो वेक्टर पहले आ रहा है ए वेक्टर है उसके तीनों कंपोनेंट हम लिखेंगे, आई के नीचे उसका एक्स कंपोनेंट, बी के नीचे इसका वाई कंपोनेंट और के के नीचे इसका जेड कंपोनेंट। अब उसके बाद सेकंड लाइन में वेक्टर बी हम बाद में लिखेंगे, आई कैप है उसके नीचे बी एक्स, जे के नीचे इसका वाई कंपोनेंट और इसका जेड कंपोनेंट। जब ये डिटर्मिनेंट हम खोलते हैं तो इसका जवाब भी यही आता है, ये वाला। अब एक बड़ी अहम चीज़ कि ये वाला हिस्सा हम इसको याद कैसे रखेंगे, ये जो चीज़ है सारी हम इसको याद रखने का एक तरीका, ये वाला जो क्रॉस बी है, कहाँ पर एक्स आना है, कहाँ पर वाई आना है, कहाँ पर जेड आना है, कहाँ पर नेगेटिव आना है, कहाँ पर पॉजिटिव आना है, इसको समझने के लिए यहाँ पर मैंने ये दो वेक्टर रेक्टेंगुलर कंपोनेंट की सूरत में लिख दिए हैं। तो ये वेक्टर ये हो गया A X I plus A Y J plus A Z K, vector B is equal to B X I plus B Y J plus B Z K, और हमने ए क्रॉस बी लेना है। अब ए क्रॉस बी को कैलकुलेशन करने के लिए ये वाला सारा जवाब कैसे आएगा, इसको याद रखने का तरीका कि पहले आप आई कैप वेक्टर लिखेंगे, उसके बाद ब्रैकेट में ये जो तरतीब है वेक्टर की इसको बरकरार रखेंगे। ए क्रॉस बी है तो आप पहले ए बाद में B, A B minus A B, plus आगे जे कैप आएगा आई कैप के बाद, फिर वही तरतीब A B minus A B, फिर उसके बाद के कैप और यही तरतीब A B minus A B. अब यहाँ पर एक्स और वाई और जेड कहाँ पर आना है और किसके साथ क्या आना है, इसको समझने के लिए ये तरीका मैं आपको समझा रहा हूँ। यहाँ पर ये आई जे के तीन यूनिट वेक्टर है, हमने दो दफा इनको लिखा आई जे के आई जे के एक तरतीब से। आई कैप यूनिट वेक्टर है एक्स एक्सिस की डायरेक्शन के लिए, जे कैप वाई के लिए, के कैप जेड के लिए। सिमिलरली फिर आई कैप एक्स एक्सिस की direction, J cap Y axis की direction, K cap Z axis की डायरेक्शन। ठीक हो गया जी। अब हम देखते हैं यहाँ पर पहले आई कैप है, ये आई कैप के बाद यहाँ पर एक्स है, इसको हमने खत्म कर दिया, हमारे पास रहेगा वाई और जेड, तो पहले वाई लिखेंगे फिर जेड। यहाँ पर ये वाई लिख लिख दिया और ये जेड। नेगेटिव के बाद ये तरतीब उल्टा कर देंगे, वाई जेड थी हम इसको जेड वाई कर देंगे। उसके बाद जे कैप, यहाँ पर ये जे कैप है ये वाला, जे कैप के बाद हम देखते हैं जे कैप वाई एक्सिस की डायरेक्शन के लिए है, इसको खत्म कर दें तो जेड एक्स, तो पहले जेड फिर एक्स, ये जेड और एक्स। नेगेटिव के बाद ये डायरेक्शन आप उल्टा उल्टा कर देंगे, जेड एक्स की बजाय एक्स जेड कर देंगे। इसके बाद के कैप है तो ये हमारे पास के कैप है। इसके बाद यहाँ पर आ गया एक्स वाई, तो पहले आप एक्स लिखेंगे, वाई, नेगेटिव के बाद यही इनको आप इंटरचेंज कर दें तो ये एक्स वाई की बजाय क्या हो गया, वाई एक्स। तो देखिए वही चीज़ है यहाँ पर जो हमने लिखी हुई है, ये सिर्फ इसको याद रखने का एक तरीका हो गया। अब इसकी एक आखिरी Characteristics है Vector Product की, और वो ये है the magnitude of A cross B is equal to area of the parallelogram formed with A and B as two adjacent sides. मतलब यह कि अगर हमारे पास दो वेक्टर हैं ए और बी, उनका जो क्रॉस Product आ रहा है उसकी मैग्नीट्यूड की बात करें तो क्या होगा, इन दोनों वेक्टर ए और बी को जिनका आपने मल्टीप्लाई करना है, ये दो वेक्टर ए और बी, इन दोनों को मिलाकर हम एक उर्दू में जिसको हम कहते हैं मुतवाज़िउल इज़ला या पैरेललोग्राम बनाएंगे। ये हमारे पास वेक्टर ए है ये वाला जो ब्लैक कलर से, और ये जो ब्लू कलर से है ये वेक्टर बी हो गया। तो ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी होगा, ये वेक्टर बी है तो ये वेक्टर बी बी होगा। चलें जी हम यहाँ पर लिख लेते हैं, ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है। ये हमारे पास पैरेललोग्राम बन गई। इसका सारा जो एरिया, ये सारा एरिया, ये सारा हम एरिया लेंगे तो जो एरिया होगा वो ए क्रॉस बी की मैग्नीट्यूड को जाहिर कर रहा होगा। अब इसका प्रूफ छोटा सा, पैरेललोग्राम का एरिया क्या होता है, उसकी बेस मल्टीप्लाई बाई हाइट।
और ये इसकी मैग्नीट्यूड है। अब बेस क्या है, ये सारे का सारा वेक्टर, ये वेक्टर ए है आपके पास और ये वेक्टर बी है और इनके दरमियान ये एंगल थीटा है। ये सारा का सारा वेक्टर ए है तो ये इस पैरेललोग्राम की बेस होगी। और हाइट से मुराद ये है कि दोनों जो ये वाली जो बेस और ये वाला, इनके दरमियान परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये जो सब्ज डॉटेड लाइन से दिखाया गया है ये हाइट एच। अब ये हाइट एच कैलकुलेट करनी हो तो ये वाला जो वेक्टर बी है इसके दो रेक्टेंगल कंपोनेंट हो गए, एक इसका ये हिस्सा हो गया और एक ये वाला हिस्सा हो गया, ये है हाइट। और ये हिस्सा इतना जो है वेक्टर बी का, ये क्या होगा बी कॉस थीटा और ये होगा बी साइन थीटा। तो हमें यहाँ पर ये हाइट चाहिए जो कि बी साइन थीटा के बराबर, तो बेस हो गया ए के बराबर और हाइट होगी B sine theta, A B sine theta. अब ए बी साइन थीटा क्या है, वो तो ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड है। तो दो वेक्टर्स ए और बी जिनका हमने क्रॉस Product लेना है, इसकी मैग्नीट्यूड क्या होगी, इस पैरेललोग्राम का एरिया, जिन दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करना है उनसे मिलकर जो पैरेललोग्राम बन रही है ये उसका जो एरिया होगा उसके बराबर होगा। तो ये इसकी थी characteristics Vector Product की, या जिसको हम क्रॉस Product भी कह देते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है इस चैप्टर टू का, और इससे रिलेटेड बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे एमसीक्यूज बन सकते हैं, न्यूमेरिकल भी है, एग्जाम्पल भी हैं। तो ये हम इसका एंड करते हैं आज के इस आर्टिकल का।